हालो बच्चों कैसे हो आप सभी बच्चों आज बढ़ेंगे कच्छा नौ का एंसी आटी मैथ एक्सरसाइज 13.1 कुष्टन नमर आठ लेकिन ध्यान दीजिएगा आज हम 13.1 पूरा खतम कर देंगे तो आठमा कुष्टन अभी मैं समझाओंगा लेकिन उसके पहले आप सटमा छटमा पच्चमा चाउथा तीफरा यह कुछ कुष्टन रिपीट कर लिजिए मैं आपको अच्छे से एक बार समझा देता हूं जिससे आपका कोई डाउट ना र रहना है रहोगे ना पूरा समझ में आएगा पूरी गारंटी है मैंने कल पढ़ा दिया था इसके पहले सटमा कोश्टन शटमा पाच्चमा लेकिन आज मैं फिर पढ़ाऊंगा कुछ कुष्टन ध्यान दीजिए पूरा देखिए गा चलिए कोश्टन नंबर चार पर ध्या पर पैंट करने के लिए पर्याप्त है इस दिब्बे के पैंट से 22.5 cm x 10 cm x 7.5 cm भीमाओ वाली कितने इंटों को पैंट की जा सकती है समझ रहा हो ना बिटा यानि एक दिब्बा में पैंट भरा हुआ है पैंट आप देखे हो ना कच्छा नों में पहुंच गयो लगबग ह पैंट में पैंट किया जाता है तो पैंट आप जानते हो क्या होता है वह डिब्बा में भरा हुआ है कि उसमें जो पैंट है वो 9.3 75 mi चैनल पर पेंट किया जा सकता है आट जाएक मतलब कम नहीं पड़ेगा तो आगे कह से हैं कोई इंट पर्ञ्ट करना है इंट कैसे हैं तो पिन boyक को पेंट किया जा चाहिए पूछा है कितनी किया सकता संख्या ज्याद करनी है गयंद को करना कि चारो तरफ करेंगे नीचे निलगा एगे क्ली लगाएंगे तो क्या करेंगे हम इन इंटों का संपूर निकालेंगे टोटल सर्फेस एरिया निकालेंगे, क्या निकालेंगे, टोटल सर्फेस एरिया निकालेंगे इंटों का, यानि TSA, TSA निकालेंगे, फिर उसके बाद उसी हिसाब से आगे क्या क्या करते हैं, आईए, शुरू करते हैं, कुछ आगे, तो फिर समझ में आएगा, लिखिए, टो लिखा उसके बाद इसको लिखिए यह किसी भी जो है सर्फेस का अगर इस तरह से उसके बीमाय दी गई है तो आप उनका टी एसे निकाल सकते हैं इस फार्मूले से दिख बाबु जो कुईस्टन दिया है उसमें आपके यह बहलू दिये हैं यह कितना दिया है आप ध्यान दो तो 22.5 cm दिया है वहीं बी यानि व्रीत का भी मान दिया है जो कि 10 cm है और यह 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 नहीं यह दिया आपक एच कितना दिया है 7.5 cm दिया है ठीक है भया सारे मान इसमें रख दीजिए फटा फट चलिए रखिए जल्दी से आईए टू ऐसे रहेगा एल इंटू बी यहल कमान 22.5 बी कमान कितना है कमेंट सब का देख रहा हूं बेटा जो परिसान हो मैं नाम नहीं बोलूंगा जब दया क्याहा अच्छा काम नहीं करोगे शबका देख रहा हूं मान मताओ चलो बी कमान बता वे बावत अच्छे ब्यूट सिवं बहुत अच्छे ठीक है तो बी कमान 10 है फिर बीच में प्लस है फिर कमान रखना पिर से 10 इंटू याच दिज़ कमान 7.5 घब प्लस याच कमान होगे बाबु यह 225 हो जाएगा आपका पूरा-पूरा क्यों हो जाएगा कि नहीं कुश्चन हटा दो रस्ते से बिल्कुल भी अटके न तो आपका ही हो जाएगा 225 प्लस यह हो जाएगा 75 75 यानि इसका जब आप मल्टिपल करोगे 75 यह थोड़ा लंबा हो जाएगा आपका 168.75 यह इतना हो जाएगा ठीक है यहाँ दसमलो लगा है गुड़ा भाग करना आपको आना चाहिए यह आठ है ठीक है आठ ओके चलो आगे लिख लिए फटा-फट चलो आगे हल करो अब क्या करेंगे इन सब को जोड़ोगे बिटा बाबु इन सब को जोड़ोगे और सेंटीमीटर का स्कॉयर रहेंगा थो फाइनल में आप करोगे तो 936.5 आएगा इतना है का गुड़ा करके देखो 930.5 सेंटीमीटर का स्कॉयर यह आपके इन का साफह ज्हेतरन आ गया क्या एरिया आ गया चुणकि इसमें और भी कुछ दिया है कह रहा है कि 1 सेंटीमीटर स्वार का मतलब जानते हैं को फिसके का मतलब होता है कि हंड्रेड़ इंटू in मीटर के छेतरफल पर पेंट करने के लिए परयापत है लेकिन जो यहां पर एक संपूर्ण प्रिष्ट आ रहा है वह सेंटी मीटर में यह और यह सेंटी मीटर का स्कॉयर में में है वो सिर्फ मेटर में दिख रहा है तो आपको पता है यह नीचे चाहे तो लिख लो थोड़ा सा लिख लो चूँकी वन सेंटीमीटर स्कॉयर इक्वल हंड्रेड इन्टू हंड्रेड सेंटी मीटर यह पता है ना आपको कि नहीं देखो इसका मतलब अभी में समझा देता हूं देखे बच्चों यह थोड़ा कन्फ्यूजन वाली बात है थोड़ा इसमें मिस्टेक हो गया ना सौरी इसके लिए देखो समझ जाता हूं मैं आपको डिटियल में इसको समझो एक्चुली क्या होता है यह वन मीटर इसकुल हो जाएगा हंड़ेड इन्टू हंड़ेड सेंट करोगे तो वह नहीं रहेगा इसमें कोई फरक तो पड़ेगा नहीं तो आप इसे वन मीटर का सकते हो जब इसको हंड़ेड सेंटिमीटर को इसको भी स्कुआर में करोगे तो यह आपका हंड्रेड इंटू हंड्रेड हो जाएगा सेंटिमीटर का स्कुआर यानि कह सकते हो one-meter-square equal 100 x 100 cm x square ठिक है यह आप सब को पता है ऐसा इफ लिए किया जा रहा है अभी आप करना है इसको इसको टोटल को मेटर में ठिक है इसको चाप लो जल्दी से इसको जल्दी लिखो आगे बढ़े चलो हो गया इतना अब देखो चुकि यह इतना क्या आया है cm का square में आया है और बाबू हमें जो निकालना है वो क्या है मेटर में निकालना है तभी हमें इटो की संख्या मिलेगी तो लिखो लिखो चुकि 1 meter square equal 100 into 100 cm का square इफ लिए इसलिए हमारे में जगा नहीं इफ लिए अलग लिख रहा हूं नहीं किसमें गुड़ा करोगे किसमें करोगे भाई भाग हो जाएगा सीधा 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 इसमें 100 into 100 से न जो आपका यह इधार है इसी से तो टोटल भाग हो जाता है न भाईया हम लिख लो नीचे लिखो इतना equal 937.5 upon 100 into 100 अभी यह मीटर का square हो गया ठीक है भाईया हल कर लो बाबु इनको हल करना आप सभी जानते हो इसमें कोई बड़ी बात है नहीं 0.09375 आएगा न कर लो यह यहा अब इनक पर समलो है वैसा चार बार जीरो था अगर भाग देते तो चार अंक पे दसमलो लगता एकन पर पहले से था या पांक पर honu हैं भात है है ना सही बात यह क्या मिचा कई स्पायर अब क्या करोगे नंबर रिक्वाइड नंबर आफ ब्रिक्स 9.375 कितना पेंट था जो भी उतना पेंट को खापाने के लिए आवस्य कीटों की संख्या ठीक है लिख लो कुश्चन एक बार देख लो फिर मैं लिखवा देता हूं कुश्चन देखो तहरा था इतना जो है हाँ 9.375 मिटर के छेतरफल पर पेंट करने के लिए जो है वो परियाप्त है ठीक है लिखो लिखों लिखों कुल पेंट को खतम करने के लिए या फिर कुल पेंट की खपत के लिए आवस्यक हीटों की संख्या बराबर क्या करोगे भाइया इनका भाग देदे के किसमें जो टोटल पेंट था उससे एक हीट के छेतरफल में तो यह टोटल पेंट था आपका 937.5 क्या था टोटल कितना पेंट था 9.375 ना ठीक है लिख लो 9.375 बेटा एक का जो आया वो कितना है जीरो पॉइंट जीरो नाइन थिरी सेबन फाइव मीटर का स्कॉयर लेकिन इसमें मीटर का स्कॉयर कहां से आएगा इसमें तो इनको भाग देके देखो यहां पर देखो बाबू पांच अंक पर दसमलो है तो क्या होगा जीरो बढ़ा के एक्स्ट्रा मल्टीपल कर दो इसको आप हल करना जानते हो नाइन्थ में पहुंच गयो बताओं क्या डीटियल में बराबर सौ इंट आएगी जिनको ना समझ में आ बताओं मैं डीटियल बता देता हूं रुख जाओ बता देता हूं टेंसन मतलों कितना है अब ही मैं इसका बता देता हूं डीटियल में सुन लो इसको लिखना चाहो लिख लो मैं उपर मिटाओंगा जल्भी करो वीडियो करो करके लिखो देखो बाई सीधा सा फंडा है जादा कुछ नहीं पढ़ना आपको नीचे देखो बाबू आपका पांच अंक पर दसंबल उपर भी लिख दो लेकिन ऐसे तो हिसाब बराबर होगा नहीं चुकि नीचे दसंबलो ज्यादा था अंकों में उपर कम है तो क्या करेंगे जिदर कम है जितना अंक कम है उतने सौ से उपर कर दो गुडा मतलब उतनी बार जिरो लगा के ठीक है तो बाबू ऊपर दो अंक क तिफले क्या करोगे सौ से गुडा कर दो यह कड जाएगा बराबर सौ इंट आएगा यह मैं डीटील में समझाया जो वहां अंसर आया था बाकी वहीं आएगा ठीक है इसमें किसी को कोई डाउट नहीं ना बहुत से बच्चे कमेंट कर रहें बटा परसान न रहो बच्चो तोहीद अहमद और तोहीद गाजी इनका भी कमेंट आ रहा है तो अगर आप लाश्ट तक रुखते हैं रोज हमारे साथ जूड़ते हैं तो हम आपका नाम जरूर बोलते हैं कमेंट सबका देखते रहते कुछ भी नहीं समझ मैं कमेंट करके बताओ बताया जाएगा 13.1 का कुश्चन नमबर सेबन ध्यान से देखिए एक छोटा पौधा घर संपूर्ण रूप से सीशे की पट्टियों से घर के अंदर ही बनाया गया है लेकिन यह छटवा नमबर है यह तो हो चुका है ना अब नमबर यह सांती स्वेट इस्टाल अपनी मिठाईयों को पैक कराने के लिए गत्य की डिब्बे बनाने का आडर दे रहा था दो मापों की डिबों क्या आउसकता थी बड़े डिबों की माप 25 सेंटीमेटर इंटू के लिए वहीं अगर हम चोटे दिबी की बात करें बाबू तो चोटे कुछ आइसे था कैसे ऐसे था देखो यह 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 यहँआ पर रखा एक पे चुटा है आये हैं तो हो ढ़िब्ऌ वो था यह चोटा दिब्बा था दो की बात हो रही थी तहाँ ध्यान से समझ ना पूर में एक बिस्रेश चीज का रहा है इसमें कुछ देने वाले नहीं आपको कुछ है भी नहीं सुनिए कि नहीं है मिलेगा नहीं बिरुक कि बता रहा हूं को इस पहले एक बार और पढ़िए तब आपको मतलब की बाद बताएं यह तो बड़ा चोटा हो गया आगे कि सभी परकार की अतिव्यापता अतिव्यापता या ओबर लैप्स के लिए कुल प्रिष्टिय चेतरफल का पांच परसंट के बराबर अतरिक्त गत्ता लगेगा अतिव्यापता का मतलब यह बाबू जैसे देखो यह दिब्बा हो गया ठीक है इसमें गत्ता लगा इसमें लगा इतना समझ रहे हो कि नहीं जो इतना बढ़ा है इसमें यह आगे यह क्या है पांच परसेंट एक्स्ट्रा गत्ता है अगर इसको सिर्फ कबर करना होता हुपर जैसे नीचे से तब गत्ता कम लगता यह थोड़ा बढ़ा रहता ना आगे तो यह दखने के बाद इसमें गुश इतना लटका है अगर यह क्या है अगर चार रूपय परती हजार सेंटीमेटर स्कॉयर है तो फिर परते एक परकार के भाई सो टिब्बे बनवाने के लिए कितनी लागत आएगी बहुत ही सिंपल है पहले बड़े डिब्बे का फिर चोटे डिब्बे का दोनों का बाबू आप टीए से निकाल लीजिए टोटल सर्फेस आफ एरिया संपूर्ण शेद्रफल निकाल लीजिए दोनों को जोड़ दीजिए जितना टोटल एरिया आजाएगा उसको आप जो लागत दी गई है उसके कार्डिंग उड़ा करके आंसर निकाल लेंगे चलिए देखते हैं जोटिया लिखिया लिखिए और लिखो बड़े बाक्त के लिए लिखिये यहां पर बड़े वाक्ड के लिए ढाइब बड़े box के लिए क्या होगा देना यहां पर बाबु लिख लो बड़े box के लिए संपून प्रिष्ट अभी इंगलिस में बताऊंगा संपून प्रिष्ट पराबर इंगलिस में लिख लेंगे टोटल सर्फेस एरिया फार बीग बॉक्स बीग बाग्स यह जो तो इसमें आप फर्मूला लगा हो कि वही जो आप लगाते आये हो टू इन्टु याल बी प्लस भी एच प्लस एच एल क्यों बहुत सुत्रसाई लिखाऊ न इसमें अब को मापे दी गई इन्टीफाइब संटीमेटर 20 संटीमेटर 5 तो बाबुशी सी बात यह इसमें दिया है आप देखो यल जो 25 होगाоп्या दी अदी जो उससे थोड़ा कम होगा हूं मैरा की से न कितना होगा यह आपके वह आप siach यहां पर दी गई हैं ओके आगे देखो क्या कह रहा है हमें तो टोटल सर्फेस एरिया निकालना जीसे इंग्लिश में टी एस ए आप साटकर में लिख सकते हो सारे बहलू इसमें रखके इसको निकालना है कुश्चन को स्क्रीन से हटाना है और फटा फट मान रखके आंसा ले आना है आईए मान रखिए टू एल कमान 25 बी कमान 20 एवाई बंदना करना अभी फिर प्लस बी कमान 20 एच कमान 5 प्लस एच कमान 5 एल कमान 25 अब मैं थोड़ा इसको इधर खीच लाओंगा जिससे लगाना असान हो जाए ठीक है बबुआ समझ रहा हो ना हम चीज दूना पचास यह हो जायाएगा आपका 500 और प्लस बीस पंचे 100 और प्लस 25 पंचे 125 इनका गुड़ा करके जोड़ लोगे राजा कितना हो जाएगा पांच सो एक साथ सो पचीस कितना हो जायाएगा दू गुड़ा साथ सो पचीस साथ दूना चाउदा सो यह कुड़ मिला के हो जाएगा चाउदा सो पचास ध्यान रहे सेंटीमीटर का स्कॉयर आएगा चूकि हम एरिया निकाल रहे है यह मत भूलना टोटल सर्फेस एरिया है ठीक है यह आपका हो गया बड़े डिब्बे का लेकिन अभी द्हान रहे इसमें पांच पर्शंट अतरिक्ट गत्ता लग रहा बोल रहा है तो इसका पांच पर्शंट निकाल लीजिए लिखिए 5% फार ओबरलेप यह पिर हिंदी में लिख लीजिए पांच पर्शंट अति बयापतक्ता के लिए एसे तो इंगलिस्थी ना आतिब्या पक्ता के लिए कुश्चन में देखो लिखा है तो बाबु क्या करोगे 1450 का 5% निकालोगे मतलब की पांच बटा सो परफिंटेज में निकालना आप जानते हो ना किसी भी नंबर का अगर परफिंटेज निकालते हैं उस नंबर से गुड़ा करके सो से भाग कर देते हैं एक आप जानलो कि 72.5 सेंटीमीटर आएगा यह क्या है इसको एर में ही लिखना इसको भी क्योंकि यह भी एरिया ही आया है 5% अतरिक्त ओके यानि आपका बड़े बाक्स का टोटल यह जोड के आएगा चाहे तो आप लिख लो इन्हें लिखो कुल एरिया बड़े वाले बाक्स के लिए या फिर ऐसे लिख लो टोटल एरिया फार विग वाक्स लिखो बड़े बाक्स का कुल छेत्रफल का कुल छेत्रफल या फिर इससे ऐसे भी लिख सकते हो बड़े बाक्स के यार इसमें थोड़ा ऐसा लिखो एक बाक्स के लिए यह एक बाक्स का निकलता है टोटल 1200 बनाना है ऐसे भी लिख सकतो ठीक है बड़े बाक्स का कुल छेत्रफल कितना आएगा 1450 प्लस 72.5 देखो बाबु इनको जोड़ दो यह आपका हो जायागा 1500 और इसमें 22,25 बचेगा यानि 1522 पॉइंट फाइब सेंटिमीटर का स्कॉयर यह टोटल एरिया आया बड़े वाले बाक्स के लिए वो भी एक डिब्बे के लिए याद रखना अभी हमें इस तरह के क्या करने है धाई-धाइसो डिब्बे बनाने है बड़े में धाइसो चोटे में लिख लो इसको चापलो पह के लिए छेत्रफल बराबर लिखलो कहीं मिटाओंगी नहीं किलो साइड में लिखो 250 बांक्स के बावबर किसलम requis करते रहे हों लिख लो सब्रसूपचाज बाक्स के लिए छेत्रफल बड़ाबर fetur इंग्लेस में लिखेंगे एरियар k气 asked equal बढ़र दो सो 250 से गुड़ा कर दो बावू यह 1522.5 जो भी है आप इनका गुड़ा करके जितना पाओगे वही आपका आंसर हो जाएगा मतलब यह छेत्रफल अभी फाइनल आंसर नहीं कर लो 380 625 सम्थिंग आयेगा सेटिमेटर का इस्कुएर यह आपका टोटल एरिय आया 200 फास के लिए अब अगर हमें इसका खर्चा निकालना है तो इसका हम चार परसंट गैसा कुछ का है रहा था निकाल लेंगे लेकिन हमें निकालना था चोटे बड़ेगा तो अब हम छोटे वाले बाक्स का भी करेंगे इसको लिख़ें नोट कर लीजिये पिर आगे बढ़ें जल्दी कर टोटल सरफेस आप एरिया फार इसमाले इसमालेस्ट वाक्स या इसमाल वाक्स और मुला लिख लीजिए वैसे ही अब इसमें मान रख दीजिए फटा फट देखे छोटे वाले बाक्स के लिए इसमें क्या-क्या दिया गया था आप ज़रा ध्यान से स्क्रिन पर एक बार सुझके इनको कल्कूलेट करेंगे। फट से इनका आंसर आपके सामने आ जाया गांत स्वत्स साइड में करके आ। है है चलो टु यहल कमान पंदरह बीकमान बारह पलस भीकमान बारह यह पांच पांच यहलकमान 15 है कल दू। है आपका 15-12 का कुणा करोगे 15 2-30 हासिल ahead gan साथ और यह पचात्तर देखो चाचा लोग जल्दी जल्दी इनको खटा-खट लपट लपट की कर डालो जोड़ों के टोटल 315 आएगा फाइनल में 630 सेंटीमीटर का स्क्वायर एरिया आगे आपका छोटे वाले डिब्बे का कोई डाउट नहीं ना कल्कुलेसन नहीं आ रहा बिल्कुल टेंसन मतले ना कमेंट करिए और जीरो लेबल जॉइन कर लिजिए आईए यह एक डिब्बे काया बाबू लिखो नीचे अ आपका कटेगा पांच दून दस बासाट का 31 होता है 31.5 सेंटीमीटर आएगा इसक्वायर अब लिखो नीचे छोटे वाले बाक्स का कुल छेत्रफल लिखो फारी स्मॉल बाक्स नीचे लिखो छोटे वाले बाक्स का कुल छेत्रफल टोटल एरिया कितना होगा देखो बराबर आप जोड़ोंगे तीस तीस यह हो जाएगा साठ एक सथ तो छेस्सों एक सथ दसमलों पांच सेंटीमीटर का स्कॉयर यह आपका आया छोटे वाले डिब्बे का भी ठिक है एक डिब्बे का आया ध्यान रखना अभी अब आप लिखोगे लिखो छोटे वाले 250 डिब्बे का संपूर्ण प्रिष्ट या संपूर्ण संपूर्ण प्रिष्ट लिखो टीसे छोटे वाले डिब्बे के 250 डिब्बे के लिए टीसे यानि संपूर्ण प्रिष्ट बराबर कितना हो जाएगा बाबु टोटल आप जोड़ लोगे योग कर लोगे क्यों टोटल तो मैंने पहले जोड़ लिया है जब एक डिब्ब का इतना है टोटल तो 250 डिब्ब का क्या होगा 250 डिब्बे का बवबा इनको गुड़ा कर लोगे तुम ऐसे गुड़ा करके देखो एक 0 से 1-0 पहले यहां पर उतार लो तो आपका कितना आ जाएगा कि एक सो पाइसर तीन सो पचैतर के लगबग आएगा कि मल्टीपल करके देखलो बिल्कुल भी टेंसन नहीं लेना आपको आना चाहिए यह सेंटिमीटर का स्कॉयर तो बाबु यह आपके धाई सो डिब्बों का एरिया आगया टोटल छोटे वाले का बड़े वाले का भी मने के बाद जो आएगा उसमें जैसे खर्चा बोला है चार रूपए प्रती से हजार सेंटिमीटर ही स्कॉयर की दर से वह ऐसे गुड़ा कर दो गया अंसर आजाएगा चलो लिखो लिख लो फट से टोटल एरिया बिग बॉक्स और स्माल बाक्स दोनों के लिए ओके चलो आए था ना कुछ और आया था बता देना बिल्कुल टेंसर मद लेना यह आपके दोनों जूड़ जाएंगे तो आपका यह 546 और यह तीन टाइम जीरो पांच लाग शीयालीफ हजार यह सेंटिमीटर का स्कॉयर आएगा टोटल सर्फेस आफ एरिया यानि टी से दोनों बा हुआ कह रहा था कि 4 रूपय प्रती 1,000 लिए लगती थी तो पहले तीसे 4 बटा 1,000 कर लो जितना कह रहा है फिर आपका यह 546 तीन जीरो कर लिजिए तीन जीरो फिर तीन जीरो कट गया चार से गुड़ा कर दीजिए चार चंग 24 आसिल 2,4,4,16,2,18,8,8,8,8,1,4,25,21,18, यानि 1884 रूपय टोटल लागत हो जाएगी कोई डाउट है तो बताओ नहीं न इस तरह से आपका यह कुष्टन कंपलेट हुआ चलिए नेक्स्ट कुष्टन नंबर आट देखिए ध्यान से देखिएगा बिल्कुल कहीं जाईएगा नहीं कुष्टन नंबर आट एक चीज नेक्स्ट यह लाश्ट कुष्टन है इस प्रस्णावली का चलिए कुष्टन देखिए आठवा नंबर क्या कह रहा है कि अर्बीन अपनी कार खड़ी करने के लिए एक को कि संदूक के प्रकार के ढहाचे जैसे एक आस्थाइसस्थान तिरपाल की सहायता से बनाना चाहती है है अर्बीन क्या करना चाहती भ densट majतनी कार खड़ी करने के के लिए तरपाल की सहाथा तो ऐसे आप समझ लो कैसे बनेगा उसका इस्ट्रेक्चर देखो इसको मानलो यह बना रही आकार ठीक है उपर साइड खुला रहेगा खुला काय रहेगा चारों तरफ बनाएगी ने वह वह कार खड़ी करेगी तो उपर भी तो ड्हांका रहेगा आगे देखो क्या कहता पहल हाएं कार अंदर चले जाए फिर इसको गीरा देंसे कैसे कपड़ा लगा है कपड़ा नीचे थाई उसका यहां पर ई कर गया जिए यहमें ते का से लाएिसी फेसे मानते हुए कि सिलाई के मैश प्लू और नगा नगी स्टरिघया गाय॥ टाब जिससे जोड़ नहीं जाएगा कि वह कितना कपड़ा होगा ठोड़ा बहुत लगेगा कि अधार भीमाउट चार मीटर तीन मीटर और भाई मीटर उन्हें धाचे को बनाने कि कि तो तरफ तुम निकालो होगे प tiefen निकल लेगा चारों तरफ का याद रखना क्योंकि गर की तरफ भी पूरन ध्हां का बता रहा है अ तो आप क्या करो गे एक परकार खिए ऐक आपका बनेंगा भई गणाब बनेगा घणाव जैसे बनेगा और सरह रखिर मंदलत village इस समझों इसमें क्या करना यह सेयागी इधर आद पर जसे इसे नीचे को गिरा जाता है तो तो विल लगेगा लेकिन नीचे अब बिच आ लंबा कितना से निकालों गए कर्फस से लिया और जो ऊपर ही वाला भाग है उपर का उसका सीधा फिधा आप एरिया निकाल लोगे दोनों दो पार्ट में निकलेगा एक तो आपका ये चारों तरफ का निकलेगा और एक उपर साइड गाइच्छा तवाला बस सिंपल है चलो कुश्चन स्क्रीन से अटाईये लिखिए एक मिनलेट यार कुश्चन हटा ना था तो इसको अटा दिया पुश्चन अटे गया चलो देखो लिखिए कुल छेतरफल बराबर क्या करोगे लिखो प्रिश्टि ए छेतर फल प्रिश्टि ए छेतर फल इंग्लिस में आप लिखोगे CSA plastic प्लस ईपरी भाग का छेटरफ ल कको तो गी उपरी माने डेखा था ना मैंने आपको बतायाther की नहीं है तरह के uit Couch Attzenie ME सब्सक्राइब क्या होता है अगर यह आयत से बना हुआ क्यू वाइड हो गया यानि घनाब हो गया तो इसमें उचाही एक और हो जाती है तो उचाही से गुड़ा कर दोगे सिंपल है कि लिखो क्या होगा टू एच इन्टू एल प्लस बी यह होता है बस कि उपर वाला आप जोड़ दोगे आयत वाला इसका चेटरफल क्या होता है लें टू बी क्योंकि उपर जो इस्ट्रेक्चर बन रहा है वह आयत की जैसे ही बन रहा है ना महां रख दीजिए हैं एच इन्ट ओंट 5 है यन्ट कमान 4 है ल्च 3 हो और फॉर है वीघ कमान 3 है यन्ट कमान4 ब्लत और भी इचे 낫ाटना तो जायागा और चर्थे 80 हो जायागा क्यों भाई सही जा रहा है न जोड़ लो पांच सथे 35 कुछ गड़बड हो रहा है का मुझे लग रहा है यह चारतियां ही 12 हो जाएगा कहां बुद्धी जा रही है यह 35 और यह 12 कितना हो जाएगा भाईया बाबू 47 मीटर स्कॉयर 47 मीटर का कपड़ा लगेगा तिरपाल लगेगा उस कार के लिए इसमें किसी को कोई डाउट है तो बताओ नहीं न इसी कुश्चन के साथ आपका एक्सरसाइज 13.1 खतम हुआ 13.2 पढ़ेंगे अगली क्लास में किसी को कोई डाउट रहे तो बताओ नहीं न कोई डाउट नहीं नहीं चलिए देखते हैं